नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए, और हम बताएंगे आपको कि पाकिस्तान ने वो कौन सी तीन बड़ा, बड़ी गलतियां की है जिसके बाद वो भारत पे हमला करके भी खुद को अपने घिरा हुआ पा रहा है अपने आप को, और उसे ये खौफ है कहीं भारत अटैक न कर दे। दरअसल हुआ क्या था कि पुलवामा आतंकी हमले के बाद भारत ने जब दुनिया को विश्वास में लेना शुरू किया तो ये पहली ऐसी वारदात थी जिसमें कि खुद ही जैसे मोहम्मद ने मान लिया था, बल्कि वाहवाही में माना था कि हाँ हमने अटैक किया। इसके बाद पाकिस्तान जो है एविडेंस और प्रूफ की बात करता रहा, लेकिन भारत ने उसको कुछ नहीं दिया, बेशक पूरी दुनिया को डोजियर सौंपा। लेकिन जब पाकिस्तान ने, भारत ने जो घुस करके कार्रवाई की, आतंकी ठिकानों को ध्वस्त किया, उसके जवाबी कार्रवाई के रूप में जब पाकिस्तान ने भारत के ऊपर हमला किया तो उसने सबसे बड़ी गलती ये कर दी कि उसने भारत के आर्मी इंस्टॉलेशन पे हमला किया, यानी कि वहाँ पे उसने रॉकेट दागे थे। तो इसकी वजह से भारत को ये मौका मिल गया कहने का कि हमने तो आतंकवाद के खिलाफ कार्रवाई की थी, प्रशिक्षण शिविरों के खिलाफ कार्रवाई की थी, जबकि पाकिस्तान ने आर्मी इंस्टॉलेशन पे गोले दागे हैं। यहाँ पे पाकिस्तान के पास जवाब नहीं बन रहा है, वो पिक्चर उपलब्ध है, पहली बात। दूसरी बात क्या हुआ है कि पाकिस्तान दिन भर झूठ बोलता रहा कि सबसे पहले उसने दावा किया कि भारत के तीन जेट हमने मार गिराए हैं, दो पाकिस्तान की तरफ गिरे हैं और एक हिंदुस्तान की तरफ मिसिंग है, दो पायलट उसके कब्जे में है। शाम होते होते बिल्कुल स्थिति क्लियर हो गई थी कि एक एफ सिक्सटीन जो है आ, पाकिस्तान का गिरा था जिसको कि भारत ने हिट किया था, और एक मिग ट्वेंटी वन भारत का गिरा था जिसमें कि हमारा जो पायलट है अभिनंदन वो उनके कब्जे में चला गया था। बस इतनी सी हकीकत थी, लेकिन उसको लेकर के पाकिस्तान दिन भर पूरी दुनिया को गुमराह करता रहा। तो इसमें भी उसने गलती ये की कि अभिनंदन के पकड़े जाने के बाद जिनेवा कन्वेंशन के मुताबिक ना तो उनका फ़ोटो वायरल होना था ना ही वीडियो वायरल होना था, लेकिन उन्होंने ये दिखाने के लिए कि हमने ये बहादुरी कर दी है उसको वायरल कराया, और बाद में गलती से सही से जानबूझ करके अनजाने में पाकिस्तान गवर्नमेंट ने अपने Twitter हैंडल से उसका फ़ोटो और वीडियो ट्वीट कर दिया, बाद में उसको हटाया। तो ये दूसरी उसकी गलती थी। और तीसरी गलती जो की है, अभी उसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं है। दरअसल जिस एफ सिक्सटीन से आ, ये अटैक किया पाकिस्तान ने भारत के आर्मी इंस्टॉलेशन के ऊपर, तो America ने ये एफ सिक्सटीन उसको दिया हुआ है, और जो सेल का कंट्रैक्ट है उस कंट्रैक्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने वादा किया था America से कि हम इस लड़ाकू विमान का यूज जो है कभी भी लड़ाई में नहीं करेंगे, किसी पे अटैक के लिए नहीं करेंगे, लेकिन उसने एफ सिक्सटीन का इस्तेमाल किया। यही वजह है कि जब पाकिस्तान के प्रवक्ता से पूछा गया था मिस्टर गफ्फूर से तब उन्होंने इस बात का खंडन किया था, उन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया था कि हमने इस ऑपरेशन में एफ सिक्सटीन का इस्तेमाल ही नहीं किया है। जबकि अब जो रैकेज मिला है उससे एकदम क्लियर कट हो गया है कि एफ सिक्सटीन का पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया। तो एक तरह से उसने America से भी वादा खिलाफी की है और America पहले से उससे नाराज़ है, उसका जो फाइनेंशियल हेल्प है उसको रोका हुआ है और जो अफगा अफ़गानिस्तान में उसका रोल जिस तरह से होना चाहिए था वो America के हिसाब से नहीं है। तो America इस बात के लिए भारत के साथ खड़ा है कि आपको जो करना है वो कीजिए। तो ये तीन बड़ी गलतियां। अब भारत सरकार ने जो बुला करके डोजियर सौंपा है उसके बाद इस बात का वेट किया जा रहा है कि आ, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने जो अपील की थी शांति का, क्या उस डोजियर पे क्या आप तत्काल कार्रवाई करते हैं। और सिर्फ अब जो है बात सिर्फ इतनी नहीं है कि आप मसूद अजहर के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, आपको इनको तीन लोगों के खिलाफ दिया गया कि तत्काल एक्शन हमें चाहिए, मसूद अजहर और सईद और लखवी, इन तीनों के खिलाफ जो है हर हाल में भारत को एक्शन पाकिस्तान को करना होगा। अब देखना है कि पाकिस्तान के पाले में गेंद डाल दी है भारत सरकार ने, पाकिस्तान इसका क्या जवाब देता है। इस बीच सुरक्षा परिषद में और संयुक्त राष्ट्र संघ में जो पूरा मामला जा रहा है प्रतिबंधित करने के लिए, वह उसको लेकर के भी पाकिस्तान की सांसें अटकी हुई है। तो पाकिस्तान बेशक गोले दाग गया, मिसाइल दाग गया, लेकिन वो बुरी तरह से डरा हुआ है, सहमा हुआ है। और भारत ने अब देखते हैं कि भारत के ने जो डो, डोजियर दिया है उस पर वो क्या रिएक्शन देता है, उसी के रिएक्शन के हिसाब से भारत का अगला एक्शन तय होगा। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar। उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट जरूर दें। Thank you.